हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और इस वीडियो के अंदर आज हम बात करेंगे Redmi K20 Pro के ऊपर लेटेस्ट Proton AOSP के बारे में, जो कि बेस्ड है Android 12 के ऊपर। एंड सच में ये जो ROM है ना, काफ़ी ज़्यादा ही वंडरफुल आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे मैंने इसको ज़्यादा वैसे ट्राई नहीं किया, यानी कि इसके जो है प्रीवियस अपडेट्स वगैरह मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किए, बट ये वाला अपडेट स्पेशली मेरे को काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगा है इन टर्म्स ऑफ स्मूथनेस या फिर जो परफॉर्मेंस है, वो सभी चीज़ें इस ROM के अंदर आपको सभी यहाँ पे कंबाइंड देखने को मिलती हैं। सो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद है तो लाइक एंड शेयर जरूर से कर सकते हैं। अबाउट फोन के ऊपर अगर आप देखोगे तो सबसे पहले एक लोगो मिलता है जिसके अंदर लिखा है प्रोजेक्ट जिफरस एंड Android 12 के ऊपर बेस्ड है। फाइव दिसंबर 2021 से आपको बिल्कुल latest and fresh Android security patch level मिल जाता है। Proton AOSP वर्जन है 12.1.0 एंड जो कर्नल यहाँ पे यूज किया वो पिक्सल बेस्ड कर्नल आपको देखने के लिए मिल जाता है। अब आते हैं सबसे पहले इसके स्टॉक लॉन्चर के ऊपर। तो यहाँ पर जो लॉन्चर मिलता है वो आपको पिक्सल लॉन्चर मिल जाता है। एट ए ग्लांस के अंदर आपको ये ऑप्शंस वर्किंग मिल जाते हैं, बट वेदर यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कोई वेदर का जो है विजेट वगैरह मेरे को देखने के लिए नहीं मिला। उसके साथ क्विक सेटिंग पैनल की बात करते हैं। क्विक सेटिंग पैनल के अंदर आपको न्यू चेंज देखने को मिल जाता है, जो कि दिसंबर के सिक्योरिटी पैच लेवल के साथ में सभी AOSP ROMs के ऊपर आपको मिलेगा, और वो है यहाँ पे मटीरियल यूआई। अगर आप जो है इंटरनेट वाले कंबाइंड टॉगल्स जो है इनेबल करते हो तो आपको मटीरियल यूआई डिजाइन यहाँ पे मिल जाता है। एंड उसके बाद अगर आप देखोगे सभी टॉगल्स आपके लिए यहाँ पे प्रेजेंट है। डार्क थीम हो, DC dimming, high brightness mode and screen recorder के अंदर ये ऑप्शंस आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं। आप इनको इनेबल या फिर डिसेबल यहाँ से कर सकते हो और स्क्रीन रिकॉर्डर वगैरह सब कुछ यहाँ पे काफी अच्छे से वर्किंग है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ों की। तो इंपॉर्टेंट चीज़ों के ऊपर सबसे पहले आपका जो डिवाइस है ना वो यहाँ पर सर्टिफाइड है और विदाउट रूट आपका सेफ्टी नेट यहाँ पे पास रहने वाला है। डीआरएम इन्फो के अंदर आ जाते हैं तो यहाँ पर वाइड वन एल वन आपको मिल जाता है एंड उसके साथ एफ टू एफ एस के अंदर आप इसको डेफिनेटली फ्लैश कर सकते हो। ये एफ टू एफ एस के अंदर मैंने इसको अभी फ्लैश कर रखा है तो आप भी इसको यहाँ पे फ्लैश कर सकते हो। ROM के स्मूथनेस की बात करेंगे जो कि लिटरली मेरे को काफी ज्यादा अमेजिंग लगी है। सबसे पहले ऐप ओपनिंग या फिर क्लोजिंग स्पीड आप चेक कर लो, काफी स्मूथ आपको एनिमेशंस देखने को मिलते हैं एंड आप बोल सकते हो सेम आपको यहाँ पे जो एनिमेशंस है ना वो यहाँ पे एवोल्यूशन एक्स के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। एंड लिटरली आप देख सकते हो बिल्कुल भी एनिमेशंस के अंदर लैग या फिर जो है स्टटरिंग मेरे को देखने के लिए नहीं मिली। काफ़ी ज़्यादा super fluid ROM आपको ROM देखने के लिए मिल जाती है। और ज़्यादा वैसे मैंने आपको बताया कि मैंने इसको यूज़ नहीं किया पहले, बट फिलहाल जो एक्सपीरियंस है ना वो आपको काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग देखने को मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। एंड रैम मैनेजमेंट वगैरह काफ़ी ज़्यादा एक्सीलेंट है।
और ये पिक्सल लॉन्चर वाले सभी फीचर्स आपके लिए प्रेजेंट है। लेफ्ट साइड में गूगल कार्ड्स है और यहाँ पर स्क्रोलिंग वगैरह के अंदर कोई इशू वगैरह आपको नहीं आने वाला, स्क्रोलिंग काफी अच्छे से आप कर सकते हो। और कैमरा आपको ये वाला देखने को मिल जाता है जो कि आप चेक कर सकते हो। ओल्ड वाला जो आपको एंड्रॉइड का कैमरा है वो मिलता है। और अब बात करते हैं टीआर कैमरा की, और मैं यहाँ पे जिसको पर्सनली यूज करता हूँ तो यहाँ पर 4K 60 FPS flawlessly आप वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। इसके अंदर EIS वगैरह यहाँ पर वर्किंग, अगर आप चाहते हो तो इसको यहाँ पे यूज कर सकते हो। ये मैंने जो है इसको कॉन्फ़िग वगैरह अप्लाई कर रखी है, तो यहाँ पे थोड़ा इंटरफेस चेंज हो चुका है। अब आते हैं Anx के ऊपर। वर्जन 190R यहाँ पे मैंने फ्लैश कर रखा है मैजिस्क के अंदर, और अगर आपको नहीं पता कि कैसे करना है उसके रिगार्डिंग वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। तो आप देख सकते हो 4K 60 FPS आपका यहाँ पे फ्लॉलेसली वर्क करता है। फोटो मोड वर्किंग है, पोर्ट्रेट डेड है, उसके बाद 48 मेगापिक्सल भी आपका वर्क यहाँ पर नहीं करने वाला अगर आप Anx camera फ्लैश करने वाले। ओके गाइस, अब बात करेंगे यहाँ पर screen off and screen on FOD की स्पीड की। तो सबसे पहले स्क्रीन ऑफ के साथ में चेक करते हैं, तो स्पीड आप देख सकते हो कुछ ऐसी आपको स्क्रीन ऑफ के साथ में मिलती है, जो कि मेरे को लिटरली काफी अमेजिंग लगी है। जो आपका अनलॉकिंग है ना वो यहाँ पे काफी करेक्टली वर्क करता है, यानी कि कोई इशू आपको नहीं आने वाला है। और मोस्ट ऑफ द टाइम्स आपका ये जो है अनलॉक हो जाता है, और स्क्रीन ऑन के साथ में तो समटाइम्स आपका इंस्टेंटली ही यहाँ पर अनलॉक हो जाता है। मैं आपको एक बार फिर से चेक करवा देता हूँ। तो आप देख सकते हो जो स्पीड है ना वो आपको काफी एक्सीलेंट देखने के लिए मिल जाती है एंड कोई इशू वगैरह आपको यहाँ पर नहीं आने वाला। फास्टेस्ट आपको एफओडी की स्पीड यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगी। अब आते हैं रोम साइड फीचर्स के बारे में बात करेंगे, और फीचर्स आपको मिल जाते हैं, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे फीचर्स आपको नहीं मिलेंगे। जो फीचर्स हैं वो आपको मैं यहाँ पर बताता हूँ। सबसे पहले नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन है, यहाँ पे आप एरोप्लेन मोड वगैरह इनेबल कर सकते हो। स्मॉल मोबाइल टाइप आइकॉन आपको मिलते हैं, कंबाइंड सिग्नल आइकन और four G icon and traffic indicator working है। उसके बाद हॉटस्पॉट एंड टेथरिंग वगैरह वाले आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं। ऐप्स के अंदर आओगे तो यहाँ पे आपको गेम सेटिंग्स मिल जाती है, यानी कि न्यू Android 12 का गेमिंग मोड मिलता है, बट ये बीजीएमआई के अंदर अभी फिलहाल वर्क नहीं कर रहा। बैटरी सेक्शन की बात तो यहाँ पे थोड़ा सा बाद में करते हैं, बट उससे पहले साउंड एंड वाइब्रेशन के ऊपर आते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको ऑलमोस्ट सभी चीजें मिलती हैं। म्यूजिक विजुअलाइजर है, उसके बाद मी साउंड इनहेंसर, उसके जो यूआई है वो Android 12 से इंस्पायर्ड है, और आपको vibrate to indicate call status वगैरह सब कुछ यहाँ पे मिल जाएगा। नेक्स्ट आते हैं डिस्प्ले के अंदर। डिस्प्ले के अंदर अडेप्टिव ब्राइटनेस और ब्राइटनेस स्लाइडर शो कर सकते हो। बॉटम के अंदर आप इसको लगा सकते हो। अडेप्टिव ब्राइटनेस बटन आपको मिल जाता है और यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शंस मिल जाते हैं कलर्स के रिलेटेड, जो कि आप चेक कर सकते हो। सभी चीजें लेटेस्ट अपडेटेड है, जो वॉलपेपर्स हैं वो भी यहाँ पे अपडेट हो चुके हैं। उसके बाद स्टेटस बार के अंदर आपको आइटम्स मिल जाती हैं एंड टैप टू वेक आपको चेक करवा देता हूँ। टैप टू वेक आपका यहाँ पर काफी अच्छे से वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत वगैरह नहीं आने वाली। फॉन्ट्स आपको मिल जाते हैं, बट अगर आप एक बार डिवाइस को रीस्टार्ट करोगे ना तो आपके जो फॉन्ट्स हैं वो रीसेट हो जाएंगे। और स्टेटस बार आइकॉन्स आपके काफी अच्छे से वर्क कर रहे हैं। रीस्टार्ट के बाद में भी यहाँ पे सेम चीजें यहाँ पे वर्किंग है। मोनेट एक्स्ट्रा यहाँ पर मिल जाता है, जो कि आप यहाँ से चूज कर सकते हो।
उसके बाद एम्बिएंट डिस्प्ले के अंदर आपको सभी जेस्चर्स मिल जाएंगे और कस्टम डिस्प्ले सेटिंग्स आपको मिल जाती हैं, डीसी डिमिंग और हाई ब्राइटनेस मोड वगैरह, जो कि आप इनेबल कर सकते हो। So pixel launcher latest updated है, यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी जो गूगल ने बग्स फिक्स किए थे, ये लोडिंग वाला ऑप्शन वो भी आपका यहाँ पे क्लॉक विजिट के साथ में फिक्स्ड है, क्योंकि ये लेटेस्ट दिसंबर के सिक्योरिटी पैच लेवल के साथ में है। उसके साथ थीम्ड आइकॉन वर्किंग है और मैंने एक चीज़ यहाँ पे आई थिंक नोटिस नहीं की, वो आपको आई थिंक मिल जाती है और इसके कलर्स के अंदर। तो एक बार यहाँ पे इसको एग्जिट करते हैं, उसके बाद आपको मैं चेक करवाता हूँ फिर से। अगर हम यहाँ से Wallpaper एंड स्टाइल को ओपन करते हैं तो आपको सभी कलर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, न्यू कलर्स, बेसिक वाले, सब कुछ आपके लिए यहाँ पर प्रेजेंट है। नेक्स्ट सेटिंग्स की बात करेंगे जो आपको यहाँ पे जाननी जरूरी है, वो आपको मिल जाती है सिस्टम के अंदर। उसके बाद live translate and popup camera settings है, जेस्चर्स के अंदर एडवांस रीबूट है, एक्टिवेट द टॉर्च का ऑप्शन है, बट इसके अंदर एक बग आपको मिलता है। लाइक अगर आप इसको डबल टैप करते हो ना, पावर टू टॉगल टॉर्च का ऑप्शन आप अगर सिलेक्ट करते हो तो आपका जो पावर बटन है वो यहाँ पे वर्क नहीं करता। आप देख सकते हो, आप इसको लॉक या अनलॉक नहीं कर सकते, इसके साथ बग है। बट अगर आप यहाँ पे लॉन्ग प्रेस के ऊपर करते हो तो ये आपका वर्किंग है और ये काफी अच्छे से वर्क करता है। इसके साथ जो जेस्चर है वो आपका यहाँ पर वर्किंग है, कोई दिक्कत वगैरह नहीं आने वाली। ऑफ एंड आप जो है ऑन इसको कर सकते हो, तो ये या तो आप चूज कर लो या फिर डिसेबल कर सकते हो, दोनों में से कोई भी आप चूज कर सकते हो, बट बीच वाला ऑप्शन आपके लिए वर्क नहीं करेगा, वो बगी है। एंड सिस्टम नेविगेशन के अंदर two button, three button and यहाँ पे पिल की जो लेंथ है उसको आप इंक्रीज कर सकते हो, हैप्टिक फीडबैक आपको मिल जाता है। एंड नेक्स्ट अगर आए स्वाइप टू स्क्रीनशॉट वर्किंग है, उसके बाद कैप्चर मोड का ऑप्शन आपको मिल जाता है, double tap to lock screen to sleep का ऑप्शन है, डब स्टेटस बार के ऊपर डबल टैप आपका वर्किंग है, इसके अंदर भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। और U D F P S यहाँ पे जो है हैप्टिक फीडबैक आपको मिलती है, यानी कि अनलॉकिंग के टाइम आपको जो है हैप्टिक फीडबैक का एक्सपीरियंस यहाँ पे होने वाला है, जो कि वर्किंग। बैटरी बैकअप की बात करेंगे तो अगर आप एक नॉर्मल यूजर हो, काफी स्मूथ यूआई चाहिए, काफी सारे फीचर्स चाहिए, जैसे यहाँ पे एक कोई ऐसे सेक्शन नहीं बना जिसके अंदर जो है फीचर्स को इंप्लीमेंट किया हो, यहाँ पे जो है अकॉर्डिंग टू द सेटिंग्स यहाँ पे जो है ना काफी सारी चीजें मिलती है, यानी कि नेटवर्क के रिलेटेड नेटवर्क वाले सेक्शन के अंदर मिलेंगी। तो फीचर्स काफी ज्यादा हैं जो कि मैंने अब आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिए। अब बैटरी के ऊपर आते हैं, तो अगर आपको बैटरी के लिए ROM चाहिए ना तो ये वन ऑफ द बेस्ट आपको ओएसएस वेंडर बेस्ड जो है ROM के अंदर जो है बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। तो आप एक्टिव ड्रेन देख सकते हो टेन परसेंट पर आवर के आसपास आपको मिलेगा और आइडल ड्रेन है वो point nine seven percent per hour के आसपास है। थोड़ा सा आइडल ड्रेन मेरे को ज्यादा लगा है, थोड़ा सा कम हो सकता है, बट वो यूसेज के ऊपर है, यानी कि अगर आप यहाँ पे इंटरनेट वगैरह ऑन करके रखते हो तो थोड़ा ज्यादा आपका कंजप्शन हो सकता है आइडल ड्रेन के अंदर। और एक्टिव ड्रेन आपका डिपेंड करता है आप ऐप्स वगैरह कौन से यूज करते हो। तो ये नॉर्मल यूसेज के ऊपर है। मेरे को जो बैटरी बैकअप मिला है ना, एक्टिव ड्रेन की बात अगर करें तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, जो बैटरी बैकअप है वो काफी अच्छा है। एंड रही बात यहाँ पे चार्जिंग स्पीड की, तो ये आपको चार्जिंग स्पीड मिलती है। उसी के साथ यहाँ पे जो है आपको सीपीयू थ्रॉटलिंग का ग्राफ मैं चेक करवाऊं तो 94% तक आपका सीपीयू थ्रॉटल करता है, मैक्सिमम है वन लाख नाइन्टी वन थाउजेंड के आसपास।
और एवरेज जो जी I P S आपको मिलते हैं ना वो one lakh eighty two thousand के आसपास है। बैटरी वाले सेक्शन के अंदर कोई थर्मल प्रोफाइल्स वगैरह आपको नहीं मिलती, एक बार मैं आपको चेक करवा देता हूँ। सो ये ऑप्शंस आपको मिलते हैं एंड जो बैटरी परसेंटेज है वो आप यहीं से इनेबल कर सकते हो। ग्राफ आपको जो है ये लेटेस्ट वाला ही देखने को मिल जाता है। और गीक बेंच फाइव का स्कोर है ना वो एक बार आपको मैं अगर चेक करवाऊँ तो गीक बेंच फाइव का स्कोर आपको six eighty five single core and two zero nine seven का मिलता है मल्टी कोर स्कोर। और रही बात गेमिंग परफॉर्मेंस की, तो गेमिंग के लिए मैं आपको फिलहाल ये ROM रिकमेंड नहीं करूंगा। गेमिंग अच्छी है बट कोई यहाँ पे जो है वही इश्यूज आपको मिलते हैं ओल्ड वाले जो कि है टच के रिलेटेड। टच रिस्पॉन्स उतना अच्छा आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। सो वेट करो, यहाँ पे साइबेरिया का लेटेस्ट अपडेट आ चुका है जिसको मैं अभी यहाँ पे इंस्टॉल करूंगा और कल तक आपको मोस्ट प्रोबेबली जो है सबसे पहले उसका वीडियो देखने के लिए मिल जाएगा। सो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में।